राज़ानी मुपाल में आदित तिबिला फाइनेंस का वन स्टॉप बिजनस प्लेटफॉर्म लॉंच किया गया, इसकी माधियम से छोटी व्यापारियों को दो से दस लाग तक का इंसेंट लोन मिल सकेगा, तो वहीं वे अपने व्यापार को भी बढ़ा सकेगे आदित तिबिला कैपिटल की साय कंपनी आदित तिबिला फाइनेंस लिमिटेट ने एमेसाइमी के लिए एक इनुवेटिव वन स्टॉप प्लेटफॉर्म उद्योग प्लस लाँच किया, इसकी माधियम से चोटे व्यापारियों को दो से दस लाग तक का इंसेंट लोन मिल सक के लिए डॉक्यमेंटेशन स्पीर डिजिटली होंगे, इसे खास तोर पर छोटी व्यापारियों को उनके व्यापार को बढ़ानी में काफी मदद मिल सकेगी, इसे लोन लेने की जड़ल प्रक्रिया के साथ ही उनके समय की भी काफी बचत होगे, उद्योग प्लस के माधिय में हमने उद्योग प्लस लाँच किया है, यह जो है प्लाटफॉर्म छोटे बिसनस्में के लिए बनाया गया है, इन टर्मस अफ की उनका इस ओफ टेकिंग लोन, बिकॉज आज के दिन में काफी कमबर्सम प्रॉसेस है, इंटार प्रॉसेस अफ टेकिंग लोन, इस इस प्लाटफॉर्म पे हम उनको होलिस्टिक सुल्यूशन प्रॉइड कर रहे हैं, उनको हम प्रॉइड कर सकें इस प्लाटफॉर्म पे, तो यह हमारा आइडिया है, आज के दिन में अगर हम देखें, मध्रपरदेश में 26 लाख MSME हैं, उसमें से 8 लाख रिजिस्टर्ड हैं, और जो फॉर्मलाइजेशन अफ एकॉनमी हो रही है, इंडिया के अंदर, तो उसको हम, यह जो हम जो है चोटे बिजनेस को यह लोन प्रवाइड करना चाहते हैं, और इस ओफ बॉर्राइग और इस अफॉर्मेशन प्रवाइड करने पड़ेंगें, उनका पैन नंबर, उनका अपने डीटेल, देट अव बर्थ और अल, उसके बाद, इंवाद इंवाद अगर GST में रजिस्टर्ड हैं, तो वो हमाएं पास information we can get, और या तो वो information, बहुत basic information हमें चाहिए, उसके बाद, वी विल बी अबल तो assess and score these customers for providing them loan. तो जैसा हमने बताया कि दो लाग का loan जो हम दो मिनिट में process कर सकते हैं and approve कर सकते हैं, अगर किसी customer की requirement दो लाग से ज़्यादा है, तो उसके लिए customer को कुछ extra document देने पड़ेंगे, या consent देना पड़ेगा, जैसे कि last 6 महिने का bank statement है, GST statement है, या ITR है. ये document जहीं है, दो लाग के ऊपर तक के loan का up to 10 lakhs, so up to 10 lakhs का loan, unsecured loan we can process इस platform पे, उद्योग प्लस में हम कर सकते हैं. अभी तो जैसा है हमने बताया कि 2400 registration हुए है मध्यप्रदेश से, target हम ये बहुत ही नया हमारा प्रयास है, हम अभी wait करेंगे, कुछ महीने देखेंगे कैसा response है मध्यप्रदेश में इस platform पे, और उसके बाद देखेंगे क्या target लेना चाहिए, लेकिन अभी we want to encourage कि छोटे businessmen इस platform पे आएं, इस platform को experience करें, देखें कि क्या-क्या उनको facilities और क्या-क्या features उनको मिल सकते हैं इस platform पे, तो वो हमारा intention है to get many more small businesses and MSMEs on this platform. मुपाल से उमेश आदव के रपोर्ट